आ, कल पाँच बजे के आसपास दिल्ली पुलिस को एक कॉल मिली थी जिसमें ये था कि JNU में कुछ जो स्टूडेंट्स हैं उनमें आपस में झगड़ा हुआ है, स्कफल हुआ है। और इसका मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताना चाहूँगा कि पिछले कुछ दिनों से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चल रहा है जिसमें जो कुछ स्टूडेंट्स हैं उनमें आपस में डिफरेंसेस थे, उसी को लेके इनकी आपस में कहासुनी भी पहले हुई थी। और इसके बाद जो JNU है एक क्लोज्ड कैंपस है, इसमें जितना भी सिक्योरिटी स्टाफ होता है ये JNU एडमिनिस्ट्रेशन का होता है और वही चेक करते हैं किसको अलाउ करना है किसको नहीं अलाउ करना। वहाँ दिल्ली पुलिस की जो है वो डिप्लॉयमेंट नहीं होती, लेकिन ऑनरेबल कोर्ट के ऑर्डर से एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक पे दिल्ली पुलिस की डिप्लॉयमेंट होती है। और ये जो कॉल्स आई थी कल शाम को, ये वहाँ से कुछ दूर एरियाज हैं, हॉस्टल्स हैं, वहाँ की कॉल थी। यही थी कि वहाँ बेसिकली स्टूडेंट्स में आपस में झगड़ा हुआ है। उसी समय दिल्ली पुलिस ने रिस्पॉन्ड किया और रिस्पॉन्ड करके इस पे जो सिचुएशन थी वो अंडर कंट्रोल की। इसमें मैं फिर आपको ये बताना चाहूँगा कि जो नॉर्मली हमारी डिप्लॉयमेंट है वो केवल एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक में है। इसके अलावा ये जो इनकी स्कफल हुई है स्टूडेंट्स की, ये वहाँ से कुछ एरिया दूर है, वहाँ जाके हुई है। नॉर्मली यहाँ हमारी डिप्लॉयमेंट नहीं होती। उसके बाद दिल्ली पुलिस को अप्रॉक्सीमेटली सेवन फोर्टी फाइव के आसपास JNU एडमिनिस्ट्रेशन से एक रिक्वेस्ट की गई और उसके बाद दिल्ली पुलिस यूनिवर्सिटी में गई और flag march किया और सिचुएशन को अंडर कंट्रोल किया। इसी इंसिडेंट में एक एफ I R register हुई है और जिसमें ये पूरे इंसिडेंट को रिकॉर्ड किया गया है और इसकी इन्वेस्टिगेशन क्राइम ब्रांच करेगा। जितनी भी सी सी टी वी फुटेज वगैरह है वो अभी कलेक्ट कर रहे हैं और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इसमें टोटल कल चौंतीस जो पर्सनल थे, इंक्लूडिंग मेल फीमेल्स, ये इंजर्ड हुए थे और चौंतीस के चौंतीस टोटल जो है वो डिस्चार्ज हो चुके हैं। कल दिल्ली पुलिस की भी ये प्रायोरिटी थी कि इनको मेडिकल एड दी जाए, इनको उसी समय ट्रॉमा सेंटर में शिफ्ट किया गया और अभी ये सारे आज मॉर्निंग में तमाम जो विक्टिम्स थे ये डिस्चार्ज हो चुके हैं और एम एल सी बन गई है और लीगल एक्शन लिया जा रहा है। जो इन्वेस्टिगेशन है वो क्राइम ब्रांच करेगा, लेकिन इसके साथ साथ दिल्ली पुलिस ने एक joint C P western range के चेयरमैनशिप में Committee बनाई है जिसमें बेसिकली ये फैक्ट फाइंडिंग कमेटी रहेगी, जिसको जिसको head Shalini Singh joint C P western range करेंगे। ये इसका मेन पर्पस होगा कि जो भी फैक्ट फाइंडिंग है वो बताएंगे और जो इन्वेस्टिगेशन है इसको कोई डिले ना हो, इसके लिए क्राइम ब्रांच ने अलग से टीम्स कॉन्स्टिट्यूट की हुई हैं। डी सी पी रैंक इसको हेड कर रहा है, उन्होंने आज मौका भी विजिट किया है। सीनियर ऑफिसर्स क्राइम ब्रांच और लोकल पुलिस दोनों ने मौका भी विजिट किया है और काफी हमें अभी वाइटल क्लूज मिले हैं, उस पर अभी काम कर रहे हैं और होपफुली जल्दी हम ये केस क्रैक करेंगे। Thank you.